साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं नेशनल जनमत। समाज में नफरत के बीज बोने के लिए बीजेपी IT cell के लोग और तमाम कट्टर हिंदूवादी संगठनों के तथाकथित मसीहा झूठी खबरें वायरल करने में लगे रहते हैं। लेकिन हैरत तब होती है जब तमाम वंचित और पिछड़े दलितों के नाम पर बने हुए व्हाट्सएप ग्रुपों में भी यही नफरतिया ज्ञान उड़ेल दिया जाता है। उसमें भी खुद को अंबेडकरवादी और बुद्धिस्ट बनाने वाले लोग इसका समर्थन करने लग जाते हैं, बिना उसकी जांच पड़ताल किए हुए, बिना ये सोचे समझे हुए कि समाज में नफरत के बीज बोने की साजिश तो नहीं है। ऐसी ही एक अफवाह पहली बार नहीं बल्कि छह सात महीने के अंतराल पर बार बार व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में ज्ञान देने आ जाती है। अक्षरशः खबर पढ़ करके सुना देता हूं। सावधान सावधान, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र के हाईवे पर पुलिस द्वारा 40 से ज़्यादा मुस्लिम ढाबे पर छापे मारे गए। इन सभी मुस्लिम होटलों में हिंदू लोगों के लिए नपुंसकता की दवाइयाँ खाने में मिलाते हैं। मुस्लिम होटलों से सावधान रहें, ये लोग हिंदुओं की आबादी कम करने के लिए और हिंदुओं का धर्म नष्ट करने के लिए नॉनवेज भी मिलाकर खिलाते हैं। ऐसे केमिकल रसायनों का इस्तेमाल करते हैं जिससे हमारी सेहत को नुकसान पहुंचे। राजस्थान से आने वाली सभी बस वालों को मुस्लिम होटलों पर ठहरने से रोकें, आगे सावधान रहें। नफरतवादी ग्रुपों में ये खबरें परोसी जा रही हैं, इस पर मुझे कोई आपत्ति नहीं, लेकिन अपने आप को जागरूक कहने वाले तमाम व्हाट्सएप ग्रुपों में भी ये खबर चल रही है, इसलिए मजबूरन मुझे इसका पोस्टमार्टम करना पड़ा। इस खबर के साथ कुछ तस्वीरें भी दिखाई जा रही हैं ताकि इस फर्जी खबर पर सही की मुहर लगाई जा सके। अब मैं विस्तार से इस खबर और इसके साथ लगी तस्वीरों पर चर्चा करूंगा। पहली तस्वीर देखिए, उसमें दिख तो रहा है कि हाँ कुछ मुस्लिम लोग गिरफ्तार किए गए हैं, लेकिन जब आप सर्च पर जाते हैं तो पता चलता है कि 11 जुलाई 2019 को उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले की पुलिस ने एक ट्वीट किया था। ट्वीट आपके सामने हाजिर है। थाना शेरकोट बिजनौर पुलिस द्वारा मदरसे में अवैध शस्त्रों की तस्करी करते छह अभियुक्तगण एक पिस्टल, चार तमंचे व भारी मात्रा में कारतूसों सहित गिरफ्तार। तस्वीर देख लीजिए, मिला लीजिए, यही तस्वीर है जो इस खबर के साथ गलत ढंग से प्रचारित की जा रही थी। अब दूसरी तस्वीर पर आ जाइए, इसमें दिख रहा है कि दवाओं का जखीरा एक जगह बरामद हुआ है, लेकिन ये तस्वीर डेली मिरर नाम की वेबसाइट में छपी है, श्रीलंका की खबर है। और खबर यह है कि बाप बेटे को अवैध ड्रग्स के जुर्म में गिरफ्तार किया गया था।
2019 में यह भी खबर छपी थी। अब तीसरी फोटो में जाइए, ये तस्वीर 1 जुलाई 2016 की है, जो बिरयानी वाला इसमें दिखाया जा रहा है। हालांकि ये मुस्लिम है, लेकिन स्ट्रीट फूड ऑफिशियल एक यूट्यूब चैनल है, जाकर के देख लीजिएगा, मेरी बात मत मानिएगा। उसमें 1 जुलाई 2016 को दम बिरयानी की रेसिपी बनाते हुए थंबनेल में इसी तस्वीर का इस्तेमाल किया गया है। मतलब जितनी तस्वीरें लोगों को भड़काने के लिए प्रयोग की जा रही थी वो सब पुरानी थी, झूठ थी, उनका इस घटना से कोई लेना देना नहीं था। और हैरत की बात देखिए, समय समय पर खबर ये बाहर आती है तो मेरे जैसे तमाम जागरूक पत्रकार लोगों के सामने सच्चाई लेकर के आते हैं, लेकिन फिर से ये खबर आती है। तकलीफ इस बात में है कि खुद को जागरूक कहने वाले लोग भी इसमें उलझ करके रह जाते हैं। कहते हैं, अब बताइए, आप तो कहते हैं हिंदू मुस्लिम के खेल से दूर रहो, भारत पाकिस्तान के एजेंडे से दूर रहो, लेकिन देखिए मुस्लिम हिंदुओं के लिए क्या कर रहे हैं। लेकिन जरा सा गूगल पर टाइप करके ये जानने की जहमत नहीं उठा पाते फॉरवर्ड करने से पहले कि इस खबर में सच्चाई है या नहीं। मैंने इस नफरतवादी प्रोपेगेंडे का पता कैसे लगाया? वैसे ही जैसे आप लगा सकते हैं, कोई भी खबर आपको मिलती है उस पर संदेह होता है तो गूगल पर थोड़ा टाइप करके देख लीजिए कि उस खबर में कुछ सच्चाई है या नहीं। उस खबर का रियलिटी चेक अगर हो चुका होगा तो आपके सामने पूरी पड़ताल निकल करके आ जाएगी, और नहीं होगा तो इतना तो पता चल जाएगा कि राजस्थान से आ रही बसों में क्या वास्तव में पुलिस ने इस तरह का कोई गोरख धंधा, क्या कुछ होटल पकड़े हैं, इतनी बात तो क्लियर पता चल जाएगी। मगर अफसोस, इतना पता करने की जहमत उठाए कौन। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से ज्ञान आया, जल्दबाजी में वो ज्ञान हमें दूसरे ग्रुपों में ओढ़े लेना है। भले ही उसको सच मानते हुए या झूठ मानते हुए नीचे ये कैप्शन डाल दिया जाता है, खबर सही है या नहीं हमें पता नहीं, लेकिन जाने अनजाने आप इस नफरतवादी एजेंडे में शामिल हो ही जाते हैं। इसलिए नेशनल जनमत कहता है, जरूरी नहीं है कि किसी व्हाट्सएप ग्रुप में आप जुड़े हो तो उसमें कुछ ना कुछ ज्ञान डेली उड़े लें, लेकिन जब भी उसमें ज्ञान दें तो सोच समझकर पुष्टि करके जांच पड़ताल करके ही उड़े लें। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।